Article 370 और 35 से हटाए जाने के बाद थलसेन अप्रमुख विपिन रावत आज पहली बार कश्मीर दौरे पर जाएंगे जनरल विपिन रावत दो दिन के अपने कश्मीर दौरे में मौझूदा हालात और सुरक्षर के इंतिजामों का जायसा लेंगे साथ ही थलसेन अप्रमुख पाकिस्तान की तरफ से लगातार हो रहे सीजवायर उलंगन के बाद एलोसी के हालात की भी समेक्षा करेंगे जबकि अपने इस दौरे में वो कई सेन राधिकारियों के साथ ही राजजिपाल से भी मुलापात कर सकते हैं अमित पांडी हमाइस सेयोगी स्वक चुड़ चुड़ चुके हैं अमित यह देखिए दौरा बहुत महत्वपूर्ण है कितने बजे वो पहुत जाएंगे कश्मी जे बिलकुल ये भारत सरकार की दूर गामी जो रणनीती है उसका एक हिस्सा है इससे पहले रक्षा मंत्री राजनास सिंग ने लद्दाक का दौरा किया था उससे पहले अरजुन मुंडा गए थे और इसके बाद भी यहाँ पर केंज सरकार की जो एक दूर गामी रणनीती है उसके मताबिक कि जितने भी जो सेंट्रल मिनिस्टर्स हैं केंद्री मंत्री हमाद पूर्ण केंद्री मंत्री समय समय पर आने वाले करीब एक महीने में वो घाटी का के अलग अलग जगहों का दौरा करेंगे और वहां की योजनावकार मुआना करेंगे और इसी कड़ी मे इसी कड़ी में जो सेना प्रमुक है उनका दौरा यहाँ पर बहुत माइने रखता है कि आखिरकार जो सेना वहाँ पर तैनात है बॉर्डर के एरियाज में जो निगरानी कर रही है आखिरकार उसको किसी दिक्कत का यहाँ पर सामना करना पड़ रहा है क्योंकि बहुत 370 खाटी को अशांत करने की कोशिश करना इसके अलावां बहुत ही-बहुत ज़ादा मुवमेट्स जैसा हमारे सायोगी संदीब बता रहते कि अक्रोस जबॉर्डर सीमा पार बहुत ज़्यादा उनके मूमेंट देखे गए हैं क्रोस बॉर्डर वालेशन बहुत ज़्यादा हो रहे हैं तो यह जो नई परिस्थिती उभरी हैं उनको देखते वी यह दोरा है और आने वाले दिनों में भी हम इसी तरीके से महतपूर्ण व्यक्तियों के महतपूर्ण जो मंत्री हैं उनके भी दोरे हम घाटी में हम देखेंगे और नई नई घोशना हैं हम यहाँ पर देखेंगे बिलकुल अमित ये जिस तरीके से आज पहुंचेंगे विपिन रावत क्या ये सामाने दोरा माना जाए तीन सो सतर हटने के बाद या फिर जिस तरीके से लगातार पाकिस्तान की तरफ से साजिशों का खुलासा हो रहा है उसके मद्दे नजर इसकी एहमित और बढ़ जाती है जी बिलकुल इसकी एहमित इन दोनों बातों को मिलाकर इस दोरे को देखा जा सकता है क्योंकि अब जब लगातार पाकिस्तान की ओर सी ये कोशिश हो रही है तो रणनीत किया है सुरक्षा पलो के पास कैसे वो इन सारी चीजों का जवाब दे उसका मुआयना यहां पर करने जाएंगे और सेना के पास दोहरी जिम्मेदारी है एक तो वहां पर क्रॉस जो सीमा पर सीमा से घुसपैट रोखना दूसरा जो जनता के बीच में लगातार उनके बीच में विश्वास बढ़ाना और अपने करते का निर्वाह करते हुए वहां के आम लोगों को दिक्कत आना होना तो इस दोहरी जिम्मेदारी को कैसे बखूमी से सेना यहां पर उसका निर्वाह करें इस बात को भी यहां पर सुनिश्षित करेंगे और एक Cabinet में भी अगर हम कैबनीट की बात करें तो कुछ द और हम यही हम यह उमीद कर सकते हैं कि तमाम जो अभी तक ही चीजे हुई है जो रनीती अपनाई गई है उस पर चर्चा होगी और नए कदम भी उठाए जाएंगे ताकि जो सीमा पार से जो आतंकी घुस्पैट की कोशिश है वो नाकाम हो सके और सीमा की जो सुरक्षा है वो पूरी तरीके से बहतरीन तरीके से सुनश्यत हो अमित इस पर हम लगातार आपसे अपडेट लेते रहेंगे पिलहाल जानकारी के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया